हेलो दोस्तों, आपने यूट्यूब की सबसे बेहतरीन वीडियो पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों आज की वीडियो में आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर लेकर आ गया हूं, जो अभी अभी आज आपका यूपी टेट का पहले शिफ्ट का जो भी पेपर हुआ है दोस्तों, बहुत ही आसानी पेपर आ गया जैसा हमने उम्मीद किया था। तो दोस्तों अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, हंड्रेड परसेंट आप लोग सिलेक्शन के करीब हो, क्योंकि यहाँ से आपके कम से कम सात से आठ सवाल अगली शिफ्ट में रिपीट करने वाले हैं। तो दोस्तों जल्दी से देख लेते हैं एक एक सवालों को। उम्मीद करता हूं कि आप लोग वीडियो को लाइक करते हुए चलेंगे। मैं आपको एक एक सवाल हंड्रेड परसेंट रियल सवाल आपको करा देता हूं। आगे बढ़ लेते हैं। तो दोस्तों अगर आप किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, कोई भी सब्जेक्ट आप लोग टीचिंग के लिए पढ़ना चाहते हो, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल को ऑल कर लेना, ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। देख लेते हैं पहला सवाल क्या पूछा गया। दोस्तों पहला सवाल आपके सामने है, सोरठा के प्रथम चरण में कितनी मात्राएं होती है? तो दोस्तों ये होती है ग्यारह मात्राएं। ग्यारह आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल, नाक का बाल होना मुहावरे का अर्थ क्या है, यह आपको बताना था। राइट आंसर हो जाएगा अकारण प्रिय होना। अकारण प्रिय होना आपका करेक्ट आंसर चला जाएगा। अगला सवाल, पीपर पात सरिस मंडोला कौन सा अलंकार है इसमें? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा उपमा अलंकार। उपमा अलंकार इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल देख लेते हैं। एक सवाल ये पूछा गया, मधुशाला रचना के रचयिता कौन है? मधुशाला के रचयिता के सॉरी मधुशाला रचना के रचयिता कौन है? इनका नाम है हरिवंश राय बच्चन जी। अगला सवाल देख लेते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ सभी प्यारे बच्चों ने वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर आपने चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया होगा। आपको एक एक सवाल हंड्रेड परसेंट रियल सवाल बताऊंगा। एक सवाल ये पूछा गया, पुस्तकें धड़ाधड़ बिक रही है, धड़ाधड़ शब्द में कौन सा रूप है? तो राइट आंसर हो जाएगा क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण आपका करेक्ट आंसर चला जाएगा। अगला सवाल, युद्ध और शांति उपन्यास के लेखक कौन है? तो दोस्तों इनका नाम है लेव टोलस्टॉय। लेव टोलस्टॉय सवाल का करेक्ट आंसर चला जाएगा। अगला सवाल देख लेते हैं। एक सवाल ये पूछा गया दोस्तों, किस राज्य सरकार ने भूमि और संपत्ति पंजीकरण के लिए धरनी पोर्टल लॉन्च किया है? तो दोस्तों ये किया है तेलंगाना राज्य ने। अगला सवाल देख लेते हैं। एक ये सवाल भी पूछा गया, मैकमोहन रेखा कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये है भारत और चाइना के बीच में, ये भी आपको याद रखना है।
देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व कहाँ से लिए गए हैं? तो दोस्तों ये लिए गए हैं आयरलैंड के संविधान से। ये आपको याद रखना है, ये आपका अगली शिफ्ट में भी पूछा जाएगा। अगला सवाल देख लेते हैं। एक सवाल ये पूछा गया, एशिया की रोशनी, द लाइट ऑफ एशिया किसे कहा जाता है? राइट आंसर हो जाएगा गौतम बुद्ध को। गौतम बुद्ध इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो दोस्तों ये गुजरती है आठ राज्यों से, सॉरी सात राज्यों से, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। तो यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके गाइस, अगला सवाल देख लेते हैं क्या पूछ लिया गया। एक सवाल ये पूछा गया, मोहिनी अट्टम किस राज्य की प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है? तो राइट आंसर हो जाएगा मोहिनी अट्टम किस राज्य की नृत्य है? केरल राज्य है। केरल आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ सभी प्यारे बच्चे वीडियो को लाइक कर रहे होंगे और मम्मी पापा का सपना पूरा करने के लिए नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब भी आप लोग कर रहे होंगे। अगला सवाल देख लेते हैं। एक सवाल ये पूछा गया, भांगड़ा कहाँ का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो दोस्तों ये है पंजाब राज्य का। पंजाब इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, दिल्ली के प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो दोस्तों ये करवाया था शाहजहां ने। शाहजहां इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देख लेते हैं। एक सवाल ये भी पूछा गया, जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय भारत का वायसराय कौन था? तो दोस्तों इनका नाम था लॉर्ड चेम्सफोर्ड। लॉर्ड चेम्सफोर्ड इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। एक सवाल ये भी पूछा गया, विश्व पोलियो दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों ये मनाया जाता है आपका 24 अक्टूबर को। पेपर आपका आसान था, एक एक सवाल आपको बेहतरीन तरीके से करा देता हूं। आगे बढ़ लेते हैं। एक सवाल ये पूछा गया, कौन सा राज्य प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना को लागू करने वाला पहला राज्य बना है? तो राइट आंसर हो जाएगा अपना प्यारा यूपी। यूपी इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देख लेते हैं। एक सवाल दोस्तों ये आपका गणित का पूछा गया, तीन लड़कों की औसत आयु है सो सोलह वर्ष। तीन लड़कों की औसत आयु है सोलह वर्ष, ठीक है, और इनकी आयु का अनुपात आपको दिया गया है, तो सबसे छोटे लड़के की आयु कितनी होगी ये आपको बताना है। देखो इनका जो टोटल होगा तो क्या करेंगे, इनका टोटल निकालने के लिए इन दोनों में गुणा कर देंगे तो 48 आपका इनका टोटल आ जाएगा। अब ये टोटल आयु इनकी 48 आ गई और टोटल अनुपात कितना है यहाँ से जोड़कर 16, तो 16 की वैल्यू होगी 48 के बराबर।
एक की वैल्यू होगी तीन के बराबर। इसने बोला है सबसे छोटे लड़के की आयु, सबसे छोटे लड़के का अनुपात है चार, तो एक की वैल्यू तीन है, एक की वैल्यू तीन है, तो चार की वैल्यू कितनी हो जाएगी? चार की वैल्यू हो जाएगी बारह। तो दोस्तों बारह सवाल का सही जवाब हो जाएगा। आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। बारह आपका करेक्ट आंसर चला जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ सभी प्यारे बच्चे वीडियो को लाइक कर रहे होंगे और आप लोग चैनल को नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब भी आप लोग कर रहे होंगे। अगला सवाल देख लेते हैं। तो दोस्तों एक सवाल छोटा सा ये भी पूछा गया है, यदि कश्मीर का कोड आपको दिया गया है तो इसका कोड आपसे पूछा है, कुछ नहीं करना आपको, यहां से आर का कोड उठाना है तीन, आई का कोड सॉरी आर का कोड तीन, आई का कोड कितना है यहां से पांच, एम का कोड कितना है सात, एस का कोड कितना है चार, एच का कोड कितना है, एच का कोड है गाइस यहां से दो, ये रहा दो, ए का कोड कितना है एक, एक यहां पर रख दो, के का कोड कितना है आठ, आठ यहां पर रख दो। तो दोस्तों आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे, आपको कोड उठाना था बस। आग, आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद कर सकता हूँ, प्लीज़ दोस्तों देखो लाइक करके आप लोग जरूर जाएंगे, चैनल को ज्वाइन करके आप लोग जरूर जाएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट चैनल है, ठीक है। ये सवाल भी करके चले जाओ, हंड्रेड परसेंट आपके पेपर में आएगा। कैसे करोगे? बहत्तर ग्राम तीन दशमलव छः किलोग्राम का कितना प्रतिशत है? बहत्तर ग्राम, इसको भी ग्राम में बदल लो, यह आएगा तीन सौ साठ ग्राम, नहीं सॉरी यह आएगा आपका तीन हज़ार छः सौ ग्राम, तीन हज़ार छः सौ ग्राम। तो तीन हज़ार छः सौ ग्राम को यहाँ पर रख दो, गुणा कर दो सौ से, ग्राम से ग्राम कट जाएगा, दो जीरो से दो जीरो, तो यह आएगा आपका दो, दो परसेंट, दो परसेंट इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं।